हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मा चैनल दोस्तो आज का मेरा वीडियो अनेक सेल्स प्रोफेशनल के लिए जो सेल्स के प्रोफेशन में सफलता हासिल करना चाहते हैं जो सेल्स के प्रोफेशन में एक नया आयाम, एक नया मुकाम हासिल करना चाहते हैं पर इससे पहले कि मैं आज के विशे पर आगे बढ़ू, मैं सभी sales professional से कहना चाहता हूँ, अगर वो इस profession में सिर्फ और सिर्फ इसले आ रहे हैं कि उन्हें बहुत जादा incentive अनकरना है या फिर बहुत जादा money अनकरना है, तो उनके लिए sales का career short हो सकता है, अगर उने sales के career में दिर्ग कालिंग खिलाड़ी बनना, अगर लंबे समय तक इस sales के career में रहना है, तो उन्हें आज इसी वक्त इस sales शब्द को divorce देना होगा, sales is a by-product, always try to win the confidence of a customer, don't focus on sales, जितना ज्यादा आप sales, sales पे focus करते हैं, जितना ज्यादा आप यह सोचते रहते हैं कि भाई, target है, pressure है, क आप कितने अच्छी तरीके से out of the box जाकर अपने customer को serve करते हैं, आप उन्हें benefit देते हैं, तब जाकर sale होती है, आज customer को सही मायने में product नहीं चाहिए, अगर उन्हें कुछ चाहिए तो solution, समधान, क्या आप सही मायने में समधान बेच रहे हैं, क्या आप सही मायने में समधान कराएं, जब कभी भी आपके customer कोई problem हो, कोई दिक्कत हो, आप उनकी जगा रहकर सोचें कि वे कैसा feel करें, तब जाकर sale होती है, मैं अक्सा sales professionals से सवाल करता हूं, कि क्या महतपूर होगा, कि आप एक customer को दोस्त बना ले, या एक customer आगे बढ़कर आप से दोस्ती कर ले, कुछ sales professionals मुझसे कहते हैं कि रोहन सर, अच्छा तो यह होगा कि हम customer से दोस्ती कर ले, कुछ कहते हैं कि सर, अच्छा यह होगा कि customer हमसे दोस्ती कर ले, dear sales professionals, महतपूर यह है कि कोई customer आगे बढ़कर आप से दोस्ती कर ले, पर यह दोस्ती होगी कैसे, ऐसा क्या करें कि customer को हमसे love हो Yes dear sales professional, only four things, love का first L, that is listen, सुनना, आपको एक अच्छे लिसनर की तरह अपने कस्टमर को सुनना होगा, एक अच्छे लिसनर की तरह हमेशा ये ध्यान देना हो कि आपको सुनना सिर्फ इसले नहीं कि कस्टमर बोल रहा है तो सुन ले, सुनना इसले कि सुन के समझना है, और उससे भी जादा सुन के परवा करनी है, सुनना कई समस्याओं का समधान है, हमेशा अपर्चुनिटी दे अपने कस्टमर को, वो सिर्फ जादा से जादा बात करें और अपने आपको मौका दे सुनने का, आप सेल्स की करियर में बहुत आगे निकल सकते हैं, लफ का सेकेंड हो है, यह इस पर आपको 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 करना होगा, एक आपको, owner mindset से काम करने वाला employee क्या सूचता है कि मेरी company मेरी संस्था का vision क्या है मेरी संस्था आने वाले तीन से चार साल में अपने आपको कहां देखती है वह विजन के हिसाब से काम करता है उससे भली भाती मालूम होता है कि अगर संस्था ग्रोग करेगी तो वह व्यक्ति ग्रोग करेगा संस्था का revenue बढ़ेगा तो इंप्लॉई की growth होगी love का third V है that is value अपने customer को out of the box जाकर value दे उन्हें दिखाएं कि वो आपके लिए कितने जरूरी वो आपके लिए कितने important उन्हें बताएं कि वो आपको opportunity दे रहे हैं कि आपको उन्हें serve करें उन्हें यह जताए कि वो आपके लिए important है हर पल out of the box जाकर सोचे कि कैसे बहतर से बहतर सर्विस देकर अपने customer को delight फिल कराएं love का last year that is engage अगर आप यह करने के बाद आप देखेंगे कि customer आपका दोस्त बन जाता है customer को आपसे love हो जाता है dear sales professionals चाहे आप का नया customer हो पुराना या फिर अभी के अभी एक existing customer आपका हो सभी को मालूम होना चाहिए कि आपके store की USP क्या है कौन सा ऐसा product कौन सा ऐसा creation कौन सी ऐसी service आपके customer की first preference बन सकती है कौन सा ऐसा creation जिसके आपके customer बहुत जादा पसंद करते हैं सभी को मालूम होना चाहिए dear sales professional मैं अक्सर एक बात सोचता हूँ हम अपने आसपस कई सारे advertisement देखते हैं आप भी अपने store का advertisement देखते हैं कई brand अपना advertisement करते हैं क्या कभी आपने एक पल पर सोचा कि खुद के हातों खुद को sale करने का भी advertisement हो सकता है क्या हम खुद के हाथों खुद को बेचने का भी advertisement कर सकते हैं संभव है जो मैं आप लोग को बताने जा रहा हूं definitely it will be a miracle for your career पर आपको कुछ करना होगा जी हाँ अपनी जगा बैटे मत रहिए उठिए अपनी जगा से और दोड़िये एक पेपर उठाइए और एक पेन अपने आपको एक जगा पेकांद छोड़ दीजिए और सोचिए कि आपके अंदर कैसे कैसे गुण है कैसी कैसी exceptional qualities आपके अंदर जो आपको और उसे अलग बना आप अपने customer को हमेशा protect करते हैं आप उन्हें out of the box जाकर सर्फ करते हैं आप अपने customer क्ले बने हुए हैं अपनी qualities को लिखे हो सकता है कि यह करते वक्त कई लोग यह कहेंगे आपको कि आप पागलपन कर रहे हैं यार तू पागल हो गया तू बावला हो गया तेरों किसी बै आप पेस्ट करते जहां आप उसे बार बार देखें उससे दोहराएं अपने mobile में अपनी voice पो से record कर दें आप देखेंगे बहुत आगे निकल जाएंगे आप sales के profession में अगर सही माइने में salesman से sales manager तक की journey पूरी करनी तो यह सब कुछ आपको करना होगा मेरी बात मेरे वीड और इतने अच्छे से सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद